दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है sabudana ki khichdi, जो कि व्रत में खाई जाती है। तो उसके लिए मैंने ले लिया है बड़ा साबूदाना। इसको हम तीन से चार बार अच्छे से पानी में धुल देंगे। उसके बाद में थोड़ा सा पानी हम इसमें डाल देंगे, लगभग आधा से एक गिलास, और इसे ढक करके हम तीन से चार घंटे के लिए रख देंगे। चार घंटे बाद आप देखोगे तो साबूदाना अच्छे से फूल चुका है। तब हम अपनी खिचड़ी बनाएंगे। तो मैंने कढ़ाई में डाल दिया एक बड़ा चम्मच घी, डाल दिया एक छोटा चम्मच जीरा, थोड़ा सा कड़ी पत्ता और थोड़ी सी अदरक, उसको मैंने भून लिया। फिर एक टमाटर को काट के भून लिया है और इसके साथ मैंने दो आलू को भी डाल के अच्छे से भून लिया और साथ ही साथ हम साबूदाना भी डाल देंगे और दो से तीन मिनट इसे अच्छे से पका लेंगे हाई फ्लेम पे। फिर हम आखिरी में इसमें डाल देंगे मूंगफली का दाना तीन से चार बड़े चम्मच और नमक, और अच्छे से मिक्स करके और पका लेंगे दो मिनट तक और हमारा खिचड़ी बन करके तैयार है।